नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं कि आप hryfine app को कैसे यूज कर सकते हैं। तो ये है फ्रेंड्स मेरे हाथ में s8 ultra smart watch जो कि connect होता है hryfine app से, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में आपको connect करके बताऊंगा। फ्रेंड्स जैसे ही आप अपने s8 ultra smart watch को hryfine app से connect करते हैं तो इसकी टाइम अपने आप सही हो जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना फोटो लगा सकते हैं, व्हाट्सएप का, फेसबुक का मैसेज ले सकते हैं, बहुत सारे सेटिंग्स जो है आप इसमें कर सकते हैं और उसको अच्छे से यूज भी कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स ऐप को डाउनलोड करने की बात करूं तो यहाँ पे आपके स्मार्ट वॉच में क्यूआर कोड मिल जाता है, जिसको स्कैन करके आप आसानी से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे जो है क्यूआर कोड को निकालता हूँ। यहाँ पे देखिए क्यूआर कोड है, इसी क्यूआर कोड को स्कैन करके आसानी से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए ऐप को डाउनलोड करते हैं और उसको connect करते हैं और उसके बाद मैं आपको सारी सेटिंग्स बताता हूँ। तो बॉक्स को रख देते हैं साइड में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने क्यूआर कोड यहाँ पे दिख रहा है। मैं अपना फोन ले लेता हूँ, आपको भी अपना फोन ले लेना है, ठीक है। फोन में आपको क्रोम ब्राउजर को सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको कैमरे का लोगो दिख रहा होगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है। यहाँ पे देखिए जैसे आप स्कैन कीजिएगा तो यहाँ पे लिंक आ जाएगी आपकी ऐप की वेबसाइट। जैसे ही लिंक शो करेगा फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको ये लेके चला जाएगा hryfine app के साइड पे। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएंगे, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर का ऑप्शन दिखेगा और लोकल डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा। तो आप किस तरह से ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं, hryfine app को डाउनलोड करना चाहते हैं, वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो हम गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे इसको। लोकल डाउनलोड करना अच्छा नहीं होता है फ्रेंड्स, तो हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स ये लेके चला जाएगा प्ले स्टोर पे। तो मैंने इसको पहले से ही डाउनलोड करके रखा है, यहाँ पे देखिए। तो ये ओपन करने के लिए बता रहा है। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया होगा तो डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद आपको सिंपली ओपन करना है। जैसे हम ओपन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे यूजर प्राइवेसी को एग्री करने के लिए बोल रहा है, तो इसको एग्री कर देते हैं। एग्री कर देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक्टिविटी को अलाउ कर देंगे, कॉल लॉग्स को अलाउ कर देंगे, कॉन्टैक्ट को अलाउ कर देंगे और नियर बाय डिवाइस को भी हमको अलाउ करना पड़ेगा। नोटिफिकेशन को आप अलाउ कीजिए मत कीजिए कोई दिक्कत नहीं है, इसको डोंट अलाउ कर दिए। फोन कॉल्स को भी हम अलाउ कर देंगे, मैसेज को भी अलाउ कर देंगे, ठीक है। ये सब चीज अलाउ कर देने के बाद ये होता है फ्रेंड्स कि आप आसानी से जो है connect करने के बाद सारे मैसेजेस आपके स्मार्ट वॉच पे आते रहेंगे। फोन कॉल्स का हो गया या फिर डायरेक्ट मैसेज हो गया, व्हाट्सएप फेसबुक का सब मैसेज आते रहेंगे, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे बोल रहा है साइन इन करने के लिए, तो हम साइन इन नहीं करेंगे। यहाँ पे नीचे देखिए लॉग इन डायरेक्टली का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो सिंपली हमको इसी पे क्लिक कर देना है।
जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स जो है यहाँ पे 10 सेकेंड का टाइम लेगा और आपका यूजर नंबर, अकाउंट नंबर और ये पासवर्ड एक बना देगा, ठीक है, अपने आप, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको यहाँ पे हम छोड़ देंगे और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो फिर से हमको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे छोटा सा आपको प्रोफाइल सेटअप करना पड़ेगा माई इन्फॉर्मेशन का। तो यहाँ पे आपके निक नेम में जो निक नेम डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। जो निक नेम है चार कैरेक्टर और बीस कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए, ठीक है। इसके सिंग डाल लिया हमने फ्रेंड्स, सिंपली हमको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ से आपका नाम यहाँ पे दिख जाएगा, सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप जेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं, अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, हाइट वेट सब कुछ यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से आपकी हाइट क्या है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कंफर्म कीजिएगा तो यहाँ पे सेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ सेट कर लेने के बाद सिंपली आपको कंफर्म पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेट सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे परमिशंस जो रनिंग कर रहा है बैकग्राउंड में वो सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन का जो प्रॉब्लम है हमारी, जो नोटिफिकेशन नहीं आता है उसको हिट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे गो टू सेट करेंगे। गो टू सेट करने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक्सेस देना पड़ेगा। तो हम लोग hryfine app को यूज कर रहे हैं, तो hryfine का नोटिफिकेशन एक्सेस यहाँ से ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पे अलाउ करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा आसानी से। उसके बाद हमारा को बैक चले जाना है, ठीक है। बैक जाने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे आपका स्टेप, कैलोरीज, लोकेशन, गोल्स सब कुछ यहाँ पे शो करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से आप सब कुछ देख सकते हैं। डाटा पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे वीकली, मंथली, ईयरली अपना जो हेल्थ डाटा है वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, रनिंग, साइकिलिंग जो करना है आप कर सकते हैं। उसके बाद फाइनली हमको यहाँ पे मी पे क्लिक करना है। मी पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा स्मार्ट वॉच है अभी नॉट कनेक्टेड है, ठीक है। तो हमको connect करना है तो यहाँ पे सर्च डिवाइस पे सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको क्या करना है कि एप्लीकेशन का जो लोकेशन का परमिशन है वो देना पड़ेगा यहाँ पे। तो अलाउ करेंगे, अलाउ करेंगे तो हमको ये परमिशंस में लेके चला जाएगा। तो परमिशंस में क्लिक करके और लोकेशन का जो परमिशन है हमको यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। तो लोकेशन को अलाउ कर देंगे यहाँ से और बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, फिर से बैक जाना है। बैक जाने के बाद फिर से आपको इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पे सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे देखिए जो सर्च में आ गया है हमारा स्मार्ट वॉच का नाम s8 ultra. इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे हमारा connect हो जाएगा। कनेक्ट सक्सेसफुली डिवाइस यहाँ पे लिख के आ गया है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कि आप परमिशंस को चेक करना चाहें, देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो यहाँ से हम इसको कैंसिल करेंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है।
तो हमारा फाइनली यहाँ पे जो स्मार्ट वॉच है कनेक्ट हो गया। यहाँ पे देखिए कनेक्टेड लिख के आ गया है और इसके टाइम अपने आप सही हो गया होगा। यहाँ पे देखिए टाइम जो है सही हो गया है, हमको कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे ग्यारह तेईस हो रही तो इसमें भी ग्यारह तेईस हो रही है। तो इस तरीके से आप टाइम को सेट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेटिंग जो है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से डिवाइस सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं, यहाँ पे मैसेज नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो सब कुछ यहाँ पे ऑन है, यानी कि आपका व्हाट्सएप का फेसबुक का जो नोटिफिकेशन है आपके स्मार्ट वॉच पे आता रहेगा, इजीली आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ऑन नहीं होगा तो उसको ऑन कर लीजिएगा आप, ठीक है। दूसरा यहाँ पे आपको 24 आवर्स से 12 आवर्स में करने का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, तो यहाँ पे आप इसको कर सकते हैं अपने हिसाब से। देखिए सेट सक्सेसफुली का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर 24 आवर्स में करना चाहते हैं तो इसको ऑन कर दीजिएगा, अगर 12 आवर्स में करना चाहते हैं तो इसको ऑफ कर दीजिएगा, तो 12 आवर्स में रहेगा। यहाँ पे वाइब्रेशन को ऑन कर सकते हैं, यहाँ पे पावर सेविंग मोड को ऑन कर सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग्स इसमें आपको मिल जाती है जो मैंने आपको बता दी है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे डायल सेटिंग का ऑप्शन आता है, तो इसमें आप अपना फोटो लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद अपना फोटो लगाने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है डायल डायल्स पे। डायल डायल्स पे क्लिक करने के बाद सिलेक्ट पिक्चर पे क्लिक करना है, तो आपकी गैलरी यहाँ से जैसे ही सिलेक्ट पिक्चर पे दोबारा क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बोल रहा है कि अलाउ कर दीजिए गैलरी को, तो यहाँ पे अलाउ कर दिया जैसे हमने, तो हमारी गैलरी खुल गई। अब इसमें से आपको कोई सा भी फोटो चूज कर लेना है, ठीक है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ से आप फोटो चूज करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट प्लीज का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंप्लीट पे क्लिक कीजिएगा। कंप्लीट पे क्लिक करने के बाद आपको इसको एडजस्ट भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सही पे टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद यहाँ पे आप चाहेंगे तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं टाइम को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सही पे टिक कर देना है। कलर यहाँ से भी आप चेंज कर पाएंगे, इसका कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब कर लेने के बाद आपको सेव एंड यूज पे सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो फोटो लगना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा, अभी जीरो परसेंट है, जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा ये फोटो हमारे स्मार्ट वॉच में शो करने लग जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। फोटो लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपका डिवाइस जो है डिस्कनेक्ट ना हो, ठीक है फ्रेंड्स। डिस्कनेक्ट रहेगा तो फोटो नहीं लग पाएगा। देखिए फ्रेंड्स हमारा फोटो यहाँ पे लग गया है और कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो आप भी अपना फोटो आसानी से लगा सकते हैं, यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स।